हेलो दोस्तों, कैसे हो? आज हम आपको बताएंगे अपना digestion सिस्टम यानी कि पाचन क्रिया को कैसे ठीक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ Subscribe कर लें और बेल आइकॉन ज़रूर दबा लें ताकि आने वाली किसी भी वीडियो को आप मिस ना कर सकें। दोस्तों, आपने देखा होगा कभी-कभी किसी का digestion सिस्टम यानी कि पाचन क्रिया ख़राब हो जाती है, जिससे उसे अनेकों परेशानियों का सामना करना पड़ता है। पेट दर्द रहने लग जाता है, कब्ज रहने लग जाती है, कभी-कभी लूज मोशन हो जाते हैं, खाना ठीक से हजम नहीं होता, भूख नहीं लगती, पेट में गैस बनने लग जाती है और जब गैस बनती है तो शरीर में अनेकों बीमारियां आनी शुरू हो जाती हैं। छाती में जलन रहती है, शरीर में जकड़न, बेचैनी, अनेकों बीमारियां पैदा करता है एक लीवर का digestion सिस्टम खराब होना, लीवर तक इफेक्ट हो जाता है। दोस्तों, फिर क्या करते हो आप? डॉक्टर के पास जाओगे, अनेकों दवाइयाँ खाओगे और दवाइयाँ शरीर में इतनी गर्मी पैदा करेंगी कि फ़ायदा कम नुकसान ज़्यादा होगा। तो आज हम आपको एक ऐसा उपाय बताएंगे जिसे अपनाकर आप अपने इस digestion सिस्टम को पूर्णतः ठीक कर पाओगे और स्वस्थ रह पाओगे, सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। आपको करना क्या है, तीन चार चम्मच अजवाइन लें, शाम को उसको पानी में भिगो दें गिलास में, हो सके तो गुनगुने पानी में भिगो दें, सुबह तक उसे भीगा रहने दें। सुबह उठ के उसे छान लें, छान कर आपको जो अजवाइन बचती है उसे फेंक दें और उस पानी को अपने पैरों के बल बैठ के सिप सिप करके घूंट घूंट करके पीना है। आप देखोगे कि शाम तक आपको इस परेशानी से आराम मिलना शुरू हो जाएगा और हफ्ते भर में आप अपने digestion सिस्टम को पूर्णतः ठीक करके स्वस्थ हो जाओगे। इस तरह से होने वाली कोई भी परेशानी आपके शरीर में नहीं रहेगी। लेकिन दोस्तों, ध्यान रखने की बात यह है कि ये आपको सुबह खाली पेट लेना है और इसके करीब आधा एक घंटा तक आपको कुछ भी नहीं खाना है। ये बात विशेष ध्यान रखें, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। दोस्तों, इस नुस्खे का फ़ायदा लें और अपनी digestion प्रणाली को ठीक करें और स्वस्थ रहें। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें और शेयर ज़रूर कर दें ताकि औरों को भी इसका फ़ायदा हो सके। धन्यवाद।